अच्छा दोस्तों, अगर हम kkr की टीम की अगर वीक लिंक की बात करें कि भाई इस टीम में ऐसा वीक लिंक कौन हो सकता खिलाड़ी, क्योंकि एक तो है मुझे याद है रिंकू सिंह।
हम्म।
रिंकू सिंह का जो पिछला सीजन गया था इस बार शायद उसके उसके मुकाबले उतना अच्छा गया नहीं है वैसे देखा जाए रिंकू सिंह का, लेकिन रिंकू सिंह भी अच्छे फिनिशर हैं, या तो उनको मौके नहीं मिले उतने या फिर वो जस्टिफाई नहीं कर पाए। रिंकू सिंह के बारे में क्या कहेंगे?
देखिए, मुझे लगता है कि मौके नहीं मिले क्योंकि और कोई भी फ्रेंचाइजी सी, अगर मैं मेरी फ्रेंचाइजी होती kkr, मैं होती shah rukh khan, मैं ओन कर रही होती तो मैं डेफिनेटली andre russell को ऊपर भेजती, जब मुझे पता है कि andre russell मेरे लिए रन्स करके देंगे जो रिंकू नहीं करके दे रहे हैं, तो मैं भी रिंकू सिंह को नीचे ही भेजती। इसमें I think Rinku Singh का भी उतना कसूर नहीं है, ना फ्रेंचाइजी का कसूर है। रिंकू सिंह थोड़े से ऑफ कलर जरूर नजर आए, उनको दो या तीन मैचेस में andre russell से ऊपर भेजा, उनको वो भुना नहीं पाए। वहीं कट्टू अगर andre russell की बात करें तो रसल डेफिनेटली बहुत ज्यादा इंप्रेस कर रहे हैं, तो मौके उतने ज्यादा नहीं मिले। अदरवाइज रिंकू सिंह का सीजन इस बार का भी पिछले साल वाला होता, क्योंकि पिछले साल रिंकू सिंह ने चाहे वो छक्के लगाए हो, यश दयाल को पांच छक्के, चाहे वो बल्लेबाजी अच्छी की हो, उन्होंने नंबर चार या नंबर पांच पे आकर ही करे, रसल उनसे बाद में आते हैं। तो I think जब आपकी पोजीशन चेंज होती है तो आपके खेल पे डेफिनेटली बहुत इंपैक्ट पड़ता है।
बिल्कुल इंपैक्ट पड़ता है। लेकिन भाई इस वक्त दोस्तों आप भी बताइए, वैसे लोग बहुत कमेंट कर रहे हैं, लोग भी कह रहे हैं कि यार kkr ही चैंपियन बनेगा क्योंकि जैसा उन्होंने अब तक क्रिकेट खेला है। और दूसरी चीज ये भी बड़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है कि भाई varun chakravarthy हो चाहे sunil narine हो, इनके पास दोनों ऐसे स्पिनर है ना जो हर मैच में भाई या तो sunil narine अच्छा करते हैं या varun chakravarthy अच्छा कर देते हैं। बैटिंग में देखें ओपनर नहीं चलते तो मिडिल ऑर्डर काफी स्ट्रॉन्ग है, जहां पर आपने कहा रसल है, वहां पर रिंकू सिंह भी नजर आएंगे आपको। साथ ही साथ कई बार हम देखा ना shreyas iyer, वो भी बैक इन फॉर्म आ गए हैं। पिछले मैच में जो पारी खेली थी वो not out आए थे, अच्छी बात यह है। अब ओपनिंग अगर देखा जाए भाई गुरबाज ने रन बनाए हैं जरूर इस मैच में, भले ही कम बनाए हो, लेकिन उनकी माँ बीमार थी, उसके बाद भी उन्होंने कहा कि भाई उस ऐसी पारी खेली है, तो ऐसे में गुरबाज से कहीं ना कहीं बड़ी पारी की उम्मीद होगी, जो फिल सॉल्ट काम करते थे वैसा उनसे उम्मीदें होंगी। लेकिन kkr में अगर देखा जाए सबसे बड़ी ताकत क्या मानते हैं आप इस टीम को?
देखिए, मुझे लगता है सबसे बड़ी ताकत इनकी, अगर ये टीम पहले बल्लेबाजी कर रही है तो इनकी सबसे बड़ी ताकत थी इनकी ओपनिंग जोड़ी, और अब भी वही रहेगी। फिल सॉल्ट के जाने से जरूर फर्क पड़ेगा, लेकिन रहमानुल्लाह गुरबाज कोई छोटे मोटे प्लेयर नहीं है। पिछले साल उन्होंने वेंकटेश अय्यर के साथ साझेदारी करी थी, ओपन उन्होंने ही करा था, तो गुरबाज का पिछला सीजन बेकार नहीं, ठीक ठाक गया है। बड़ी पारी को थोड़ा सा और बड़ी पारी में वो तब्दील नहीं कर पाए। इस बार गुरबाज आए हैं, पिछले मैच में आपने देखा होगा एसआरएच के खिलाफ एक अच्छा स्टार्ट दे दिया था। अब गुरबाज बहुत ज्यादा रन नहीं बना सकते थे क्योंकि स्कोर पे आपके मतलब बोर्ड के बोर्ड पे आपके पास ज्यादा रन चेस करने के लिए नहीं थे, जितना स्टार्ट देना चाहिए था वो गुरबाज ने दिया। तो I think Gurbaz और sunil narine ये बहुत अहम कड़ी होने वाले इस टीम की। और अगर पहले गेंदबाजी आती है kkr की तो ये जो चार ओवर है sunil narine के और varun chakravarthy के, दोनों के जो चार ओवर है यानी मिला के आठ ओवर्स, इन आठ ओवर्स पे पूरी जो बल्लेबाजी यूनिट है सामने वाली टीम की ये हावी पड़ने वाली।
और मजे की बात तो ये भी है ना श्रद्धा पांडे, जो मैच खेला जाएगा फाइनल वो चेपॉक में खेला जाएगा। अब चेपॉक का विकेट थोड़ा स्लो रहता है, गेंद थोड़ा फंस कर आती है। बिल्कुल ठीक है, आपने आठ ओवर कहीं ना कहीं क्रूशियल रहेंगे सामने वाली टीम के लिए, लेकिन एक चीज और बड़ी इंपॉर्टेंट ये भी हो जाती है भाई, KKR की टीम अगर हम ऊपर से लेकर नीचे तक देखते हैं, इसमें तो अगर रिंकू सिंह को छोड़ दें बैटिंग में, आपसे पूछ ही लेते हैं सवाल वैसे आपसे भी दोस्तों, भाई छक्के कौन लगाएगा इस बड़े मैच में, क्योंकि फाइनल मुकाबला होना वैसे भी, और यहाँ पर तो कई कई ऐसे प्लेयर भी देखे मैंने KKR की टीम में जो बड़ा स्मार्ट क्रिकेट खेलते हैं।
हम्म।
जैसे कि जरूरी नहीं कि आप साठ बना के मैच फिनिश करें, कुछ लोग तो सात गेंदों पे तेईस पैंतीस बना के फिनिश कर देते हैं।
हम्म डेफिनेटली।
तो ऐसे में जो कैमियो इनिंग खेलते हैं और जो छक्के लगाते हैं, ऐसे खिलाड़ी कौन से हो सकते हैं?
देखिए, मुझे लग रहा है कि जो कैमियो इनिंग खेल सकते हैं और छक्के लगा सकते हैं, उस पर मैं अपना दाव और वेंकटेश अय्यर पे लगाना चाहूंगी।
हम्म
वेंकटेश अय्यर बहुत ज़्यादा इंप्रेस कर रहे हैं, वो थोड़ा सा नीचे आते हैं इसलिए इतना ज़्यादा लाइमलाइट नहीं बटोर पाते हैं।
हम्म
वेंकटेश अय्यर का मुंबई के खिलाफ आप प्रदर्शन देख लीजिए, दो मैचेस में उन्होंने बेहतरीन परफॉर्म किया था, एक पार्टनरशिप भी उनको मिली थी। पिछले साल तक जो खिलाड़ी ओपन करता था वो खिलाड़ी इस साल नंबर चार आ रहा है, लेकिन उन, उसके खेल पर कोई इंपैक्ट नहीं पड़ा।
हम्म
तो ये बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है वेंकटेश के लिए भी और KKR की टीम के लिए भी।
और पिछले हमने देखा भी तो था इनफैक्ट कि कुछ मैचेस में जो इनिशियल फेज था उसमें अंग अंगकृष रघुवंशी को मौका मिला था, लेकिन पता नहीं यार अंगकृष रघुवंशी एक दो मैच तो बड़ा अच्छा गया था, बट उसके बाद ना डीप डीप होता चला गया उनका ग्राफ, और उसके बाद फिर वेंकटेश इस टीम में आए और एक नयापन लेकर आए इस टीम में।
अंगकृष हम्म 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 हम्म
दोस्तों बड़ा मजा आएगा फाइनल मुकाबले में। और अगर आपसे पूछा जाए लास्ट में कि भाई पेस अटैक, अब पेस अटैक पे फिर से सवाल इसलिए उठे क्योंकि जो इकोनॉमी है मिचेल starc का वो काफी महंगा हो जाता है, इलेवन पॉइंट समथिंग कुछ है।
हम्म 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 हम्म
तो ऐसे में बाकी देखें तो उनके पास उतना एक्सपीरियंस है, चाहे हर्षित राणा हो, वैभव अरोड़ा हो, किसी दिन मिचेल starc को अगर रन पड़ गए पावरप्ले में तो आपको लगता है इनकी इनकी बॉलिंग में फिर भी कहीं कहीं ना कहीं दमखम है?
हम्म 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 देखिए, मुझे लगता है कि अगर मिचेल starc को डेफिनेटली अगर रन्स पड़ गए, आपने अच्छा सवाल पूछा, रन्स पड़ गए फिर ये क्या करेंगे, क्योंकि हर्षित राणा उस तरीके से परफॉर्म नहीं कर पा रहे हैं। बट मुझे फिर भी लगता है कि चाहे पेसर को रन पड़े, लेकिन इनके जो आठ ओवर है, varun chakravarthy का चक्रव्यूह और sunil narine, किसी भी पिच में, चाहे वो पिच पेसर्स को क्यों ना तवज्जो देती हो, उस पिच में भी I think sunil narine और varun chakravarthy अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे। तो इनका जो ये पेस अटैक वाला जो गलती है, जो लूप होल है, वो ढक जाएगा नारायण और चक्रवर्ती के ओवर से। तो मुझे नहीं लगता ये कहीं भी टीम फीकी पड़ेगी।
और श्रद्धा पांडे, एक और आपसे सवाल ये है कि भाई andre russell वो इस टीम को काफी मजबूती देते हैं, सिर्फ बैटिंग करते हैं बल्कि छक्के छक्के लंबे लंबे लगाते हैं, बल्कि बॉलिंग में भी वो कारगर रहते हैं और जिस तरीके का बॉल वो करते हैं डेथ ओवर में बड़ी अच्छी गेंदबाजी करते हैं। क्या बाकी टीमों से यही चीज इनको अलग बनाती है? क्योंकि बाकी टीमों देखते हैं भाई एसआरएच में ऐसा कोई खिलाड़ी नहीं है जो अच्छी गेंद करता हो और बैटिंग भी करता हो। हार्दिक पांड्या मुझे जरूर नजर आते हैं, बट हार्दिक पांड्या का वैसा फॉर्म नहीं था। अगर आरसीबी में देखें, आरआर में देखें, वैसा कोई है नहीं जो दोनों काम करता हो, जो वह मीडियम पेसर भी हो और छक्के भी लगाता हो।
हम्म छक्के भी
क्या कहीं ना कहीं ये इनके टीम के लिए काफी फायदा होगा?
बिल्कुल, देखिए डेफिनेटली फायदा होगा। जैसे कि आप बोल रहे हैं कि डेथ ओवर्स में गेंदबाजी करते हैं, मोनू मुझे 2022 वाला सीजन याद आता है, उस टाइम पे सामने मुंबई की टीम थी, मुंबई नहीं सॉरी गुजरात की टीम थी, क्योंकि मुझे हार्दिक से याद आया क्योंकि उस समय तो हार्दिक गुजरात में थे।
जी।
तो आ, सामने गुजरात की टीम थी, andre russell और रिंकू सिंह ये जोड़ी ऐसी थी कि Andre russell गेंद डाल रहे थे, उन्नीसवां ओवर डेथ ओवर करवा रहे थे, डेथ ओवर्स में उन्नीसवां ओवर की गेंद डाल रहे थे और रिंकू सिंह ने बैक टू बैक दो कैच पकड़े थे और Andre russell को बैक टू बैक दो विकेट मिले थे।
हम्म। जी। हम्म। हम्म। हम्म।
तो I think Andre Russell जिस तरीके की गेंदबाजी करते हैं वो डराने वाली है और बल्लेबाजी तो वो खड़े खड़े करते हैं, वो ना आगे बढ़ते हैं ना वो पीछे बढ़ते हैं, ना वो एक मतलब वन अपना स्टेप जो है आगे बढ़ाते हैं ना पीछे बढ़ाते हैं, वो खड़े खड़े छक्के लगाते हैं। तो I think Andre Russell बहुत बड़ी ताकत है, जो गेंदबाजी भी कर रहा है, जो बल्लेबाजी भी कर रहा है। साथ साथ sunil narine भी बहुत बड़ी ताकत है, क्योंकि आप किसी भी टीम को नहीं देखोगे कि किसी ने ऑलराउंडर को ओपन करवाया, आप बहुत कम देखते हो कि ऑलराउंडर्स आपके ओपन कर रहे हैं सलामी बल्लेबाज के तौर पे, बट ये चीज पॉसिबल हुई है gautam gambhir के आने से।
जी। हम्म। हम्म।
तो गंभीर ने इनकी पूरी जो पिक्चर होती है kkr की बदल के रख दी। पिछले साल तक kkr को कोई पूछ भी नहीं रहा था, बॉटम पे फिनिश किया था इन्होंने, टॉप फाइव में भी नहीं थे, बट इस बार kkr जिस तरीके से प्रदर्शन कर रही है, हैट्स ऑफ, नहीं भी जीती बट ये सीजन kkr हमेशा याद रखेगी मुझे लग रहा है।
बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल हमेशा याद रखेगी, अगर नहीं भी जीतेगी तो, ऐसा श्रद्धा पांडे ने कहा है।
हम्म
लेकिन यहाँ पे तो लोगों कमेंट्स में देख रहा हूँ पांडे जी, यहाँ पे तो हर कोई यही कह रहा है कि यार kkr जीते, kkr जीतेगी, रिंकू सिंह छक्के लगाएंगे।
हम्म kkr जीती।
किसी ने कहा कि यार मिचेल starc पक्का विकेट लेगा क्योंकि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप आने वाला है।
हम्म
और कहीं ना कहीं अगर आप देखे जाए इस टीम में, आ, मुझे दो तीन चीज़ें बड़ी अच्छी लगती है। इनकी बैटिंग सुपर हिट है नो डाउट, बॉलिंग अच्छी है नो डाउट, बट इनकी कैचिंग बड़ी अच्छी है, फील्डिंग में भी बड़ी ज़बरदस्त ये फील्डिंग करते हैं।
हम्म हम्म कैचिंग
और खासकर अगर देखा जाए कि जो सर्कल के अंदर जो ये फील्डिंग करते हैं पावर प्ले में, ये कैच ड्रॉप ही नहीं करते हैं।
हम्म कैचेस ड्रॉप नहीं करते, डेफिनेटली।
बहुत अच्छी बात है इनकी। कई कई टीमों में देखो तो पैनिक कर जाती हैं ऐसा कुछ, बट इन्होंने पैनिक नहीं किया है।
हम्म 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 हम्म
अब सब कुछ हमने बॉक्सेस ठीक कर दिए वैसे kkr के। आपको लगता है तीसरी बार चैंपियन बनने जा रही है टीम?
देखिए, दिल दिमाग हर कोई यही कह रहा है कि kkr फिर से चैंपियन बनने जा रही है और gautam gambhir को ये पूरा का पूरा श्रेय जाना चाहिए, डेफिनेटली खिलाड़ियों को भी जाना चाहिए अगर kkr जीतती है, बट gautam gambhir को पूरा पूरा क्रेडिट मिलना चाहिए अगर kkr जीती है। और मैं अभी भी यही चाह रही हूँ कि kkr जीत रही है।
चलिए kkr जीते, लेकिन दोस्तों आप बताइए आपको क्या लगता है भाई kkr की टीम वैसे तो है बड़ी दमदार, लेकिन क्या इस बार ट्रॉफी उठा पाएगी, क्या फाइनल मुकाबला जीत पाएगी? कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। और अभी तक अगर आपने News Nation और News Nation Sports को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट कर लीजिए, क्योंकि यहाँ सिर्फ आईपीएल ही नहीं बल्कि जो अपकमिंग टूर्नामेंट है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप, वो है असली मिशन टीम इंडिया का, उसको लेकर भी आपको सारे पैकेजेस यहीं मिलेंगे। तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए।